एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक छोटा सा लड़का रहता था। लड़के का नाम राजू था। राजू को हर दिन नदी के किनारे जाकर मछली पकड़ना बहुत पसंद था। वह हर सुबह जल्दी उठकर अपनी नाव और मछली पकड़ने का सामान लेकर नदी के पास जाता था। राजू को नदी के शांत पानी में बैठकर और मछली पकड़ने के लिए इंतजार करना बहुत अच्छा लगता था। एक दिन राजू नदी के किनारे जाकर मछली पकड़ रहा था कि उसे एक बड़ा सा कछुआ दिखाई दिया। कछुआ नदी के किनारे पर फंसा हुआ था और वह बाहर नहीं निकल पा रहा था। राजू ने कछुए की मदद करने का फैसला किया। उसने कछुए को नदी से बाहर निकाला और उसे एक सुरक्षित स्थान पर छोड़ दिया। कछुआ बहुत खुश हुआ और उसने राजू को धन्यवाद दिया। राजू को कछुए की मदद करके बहुत अच्छा लगा। उसने सीख लिया कि हर किसी की मदद करना कितना अच्छा है। राजू आगे भी हर दिन नदी के किनारे जाकर मछली पकड़ता रहा और अपने आसपास के सभी जीवों की मदद करता रहा। वह सभी को यह सिखाता था कि हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए और प्रकृति की खूबसूरती का सम्मान करना चाहिए। एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में एक छोटा सा लड़का रहता था। लड़के का नाम अमित था। अमित को हर दिन नए नए रास्तों पर साइकिल चलाना और अपने आसपास की खूबसूरती का दीदार करना बहुत पसंद था। वह हर शाम अपना साइकिल लेकर बाहर निकलता था और घंटों तक शहर की सड़कों पर घूमता था। अमित को साइकिल चलाने से बहुत खुशी मिलती थी और वह हमेशा खुश और उत्साहित रहता था। एक दिन अमित साइकिल चलाते हुए एक बड़े से पार्क में गया। पार्क में कई बच्चे खेल रहे थे और अमित को देखकर उनका मनोरंजन हो गया। अमित ने बच्चों के साथ खेलना शुरू किया और उनका काफी अच्छा समय बीता। अमित को बच्चों के साथ खेलकर बहुत खुशी हुई और उसने सीख लिया कि दोस्तों के साथ मिलकर खेलना कितना अच्छा है। अमित आगे भी हर दिन साइकिल चलाकर बाहर निकलता था और नए दोस्त बनाता रहा। वह सभी को यह सिखाता था कि हमें हमेशा खुश रहना चाहिए और दूसरों के साथ मिलकर खेलना चाहिए। एक बार की बात है, एक बड़े से जंगल में एक खुशमिजाज गीदड़ रहता था। गीदड़ का नाम रॉबिन था। रॉबिन को जंगल में घूमना और अपने आसपास के जानवरों से खेलना बहुत पसंद था। वह हर दिन जंगल में घूमता था और अपनी चतुराई से सभी जानवरों को हंसाता था। रॉबिन को मजाक करना और दूसरों की मदद करना बहुत अच्छा लगता था। एक दिन रॉबिन जंगल में घूम रहा था कि उसे एक छोटा सा खरगोश दिखाई दिया। खरगोश खो गया था और वह अपनी मम्मी नहीं मिल रही थी। रॉबिन ने खरगोश की मदद करने का फैसला किया। उसने खरगोश का हाथ पकड़कर उसे उसकी मम्मी तक ले गया। खरगोश की मम्मी बहुत खुश हुई और उसने रॉबिन को धन्यवाद दिया। रॉबिन को खरगोश की मदद करके बहुत अच्छा लगा। उसने सीख लिया कि हर किसी की मदद करना कितना अच्छा है। रॉबिन आगे भी जंगल में घूमता रहा और अपने आसपास के सभी जानवरों की मदद करता रहा। वह सभी को यह सिखाता था कि हमें हमेशा खुश रहना चाहिए और दूसरों की मदद करनी चाहिए।